नमस्कार मित्रों, स्वागत करते हैं आपका Study Help चैनल में। दोस्तों, आपके लिए एक बहुत ही बड़ा वादा खुल चुका है पीएम का। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए मोदी सरकार ने कर दी है बहुत ही बड़ी घोषणा। मोदी जी ने आपका दर्द अब समझ लिया। मोदी जी ने कहा है कि प्रत्येक किसान का पूरा का पूरा जो भी कर्ज है वह माफ कर दिया जाएगा। तो आज की ताज़ा खबर, बड़ी खबर निकल चुकी है आपके लिए। और मोदी जी ने इसके साथ ही कहा है कि आपका घोषणा पत्र, यानी कि जो हमारा घोषणा पत्र होगा, भाजपा का घोषणा पत्र होगा, उसमें सर्वश्रेष्ठ जो होगा, बड़ा पद होगा, वह होगा किसान, और उसको एक बहुत ही बड़ा लाभ दिया जाएगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में प्रधानमंत्री किसान कर्ज माफी को लेकर हम महत्वपूर्ण बातें करेंगे कुछ, और महत्वपूर्ण टॉपिक भी क्लियर करेंगे, और आपको हम बताएंगे कि मोदी सरकार का ये वादा कब तक हो जाएगा पूरा, कब तक होगी कर्ज माफी और कैसे होगी ये कर्ज माफी, यानी कि एक एक डिटेल बताएंगे हम इस वादे की आपको। दोस्तों, ये वादे की पूरी डिटेल प्राप्त करने के लिए आप सबसे पहले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और दोस्तों फिर पास ही में आ रहा है, यानी कि बगल में आ रहा है घंटी का निशान, उससे भी आप जरूर दबा दीजिए ताकि आपको हर अपडेट सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए आप बताते हैं आपको प्रधानमंत्री किसान कर्ज माफी योजना की जानकारी। तो मोदी सरकार का बड़ा वादा, बड़ा खेल है आपके लिए, और मोदी सरकार ने यह कहा है कि हर एक किसान का पूरा कर्ज माफ किया जाएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि ये वादा क्यों किया है। दोस्तों, विधानसभा चुनाव में मिली हार और सर पर है लोकसभा चुनाव, इसी कारण दोस्तों हुई है मोदी सरकार की ये घोषणा। मोदी सरकार ने यह इसके साथ ही कहा है कि 26 अप्रैल के बाद में आप गिन लीजिएगा एक एक दिन, हमारी कर्ज माफी उससे ही शुरू हो जाएगी। अब दोस्तों हम बताते हैं आपको पीएम मोदी का ये पूरा प्लान किस प्रकार से की जाएगी मोदी सरकार की तैयारी और किस प्रकार से होगी प्रधानमंत्री की कर्ज माफी। तो मोदी सरकार बहुत ही बड़ी तैयारी यानी कि जुगत में नजर आ रहा है, और यहाँ पे मोदी सरकार कोई जुमला नहीं कर रहा आपके साथ, कोई झूठा वादा नहीं कर रहा आपके साथ। दोस्तों, अब की बार मोदी सरकार की पूरी तरह से तैयारी किसानों के लिए। 26 करोड़ किसानों को दिया जाएगा कर्जा माफी का फायदा, 4 लाख करोड़ रुपए का कर्ज माफ किया जाएगा। तो इस प्रकार की तैयारी आ चुकी है मोदी सरकार की तरफ से। तो मोदी सरकार ने कहा है कि अब की बार कोई आपके साथ नहीं होगा झूठा वादा, कोई नहीं होगी आपके साथ जुमलेबाजी। अब दोस्तों किसान के हक की बात है, इसलिए दोस्तों एक तरह से कहें तो गंभीर मुद्दे में गंभीर मुद्रा में नजर आया है हर बार बीजेपी, क्योंकि किसान ही हरा रहा है यहाँ पे अभी की बार बीजेपी को, और बीजेपी यानी मोदी सरकार को काफी हद तक कमजोर कर दिया है। जहां राजस्थान की सीटें बीजेपी के हाथ में थी 2014 के चुनाव में, वहां अब की बार कांग्रेस ने भी अपना कहीं ना कहीं कब्जा जमाया है। तो इस प्रकार से राजस्थान समेत पाँच राज्यों में मिली हार के बाद में एक बार फिर से किसानों को साधने की कोशिश में नजर आ रहा है बीजेपी। अब की बार बीजेपी लाएगा सरकार और करेगा कर्ज माफी। इसी वादे के आधार पर बीजेपी यहाँ पर लड़ रहा है चुनाव। कर्ज माफी के लिए पैसे आवंटन की योजना पर होने जा रहा है जल्द ही काम शुरू। तो दोस्तों यहाँ पे ये भी अपडेट आ चुकी है कि कर्ज माफी के लिए पैसे आवंटन यानी कि फंड इकट्ठा करने का भी जो यहाँ पर कार्य है, काम है, वह भी आपके लिए जल्द ही शुरू कर दिया जाएगा सरकार के द्वारा। अब दोस्तों देखिए पूरी खबर क्या है, पूरी रिपोर्ट क्या है, क्यों कर्ज माफी की जा रही है, क्यों लाभ दिया जा रहा है आपको। तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में हार से सबक लेकर मोदी सरकार लोकसभा चुनाव से पहले किसानों को साधने की जुगत में है। सरकारी सूत्रों के हवाले से ये खबर आ चुकी है बुधवार को कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कहा गया है कि मोदी सरकार देश भर में छब्बीस पॉइंट तीस करोड़ किसानों का चार लाख करोड़ रुपए का कर्ज माफ करने की तैयारी में है। हालाँकि सरकार ने इन दावों का थोड़ा सा खंडन भी जरूर किया है, लेकिन ये सूत्रों के अनुसार जो रिपोर्ट है यानी कि अंदरूनी बात आई है, मोदी सरकार की मन की बात आई कि किस प्रकार मोदी सरकार अब की बार किसान को लेकर चिंतित नजर आया है। तो दोस्तों ये अंदरूनी बातें हैं और यहाँ पे सूत्रों ने ये बात बताई कि 26.3 करोड़ जो कि आंकड़ा सामने आया है, इतनों की कर्ज माफी चार लाख करोड़ रुपए का कर्ज माफ, लेकिन कहीं ना कहीं इसका दावा खंडन किया गया है, यानी कि सरकार की तरफ से कोई थोड़ी सी बात खंडन की गई है। लेकिन भले ही ये बात खंडित हुई है, लेकिन फिर भी यहाँ पे आपकी कर्ज माफी तय है, क्योंकि चुनाव है नजदीक और विधानसभा चुनाव में किसान कर्ज माफी के कारण मिली थी हार। किसी भी चुनाव से पहले जिस दल ने अपने प्रचार में किसानों का कर्ज माफ करने की घोषणा की है, चुनाव परिणाम उसके हक में ज्यादातर देखने को मिला है। उत्तर प्रदेश, पंजाब और हाल ही में हुए राजस्थान समेत पाँच राज्यों के चुनाव परिणाम इसके उदाहरण हमको देखने को मिल जाते हैं। सूत्रों के अनुसार कर्ज माफी के लिए पैसे के आवंटन की योजना पर जल्द ही काम शुरू करने जा रही है सरकार। हालाँकि कृषि मंत्रालय के एडिशनल सेक्रेटरी अशोक दलवी ने कहा है कि कर्ज माफी राज्यों का विषय और दलवी ने कहा कि देश भर में किसानों का कर्ज माफ करने जैसा केंद्र सरकार का कोई भी प्रस्ताव सही तरह से सामने नहीं आया, लेकिन सरकार का उद्देश्य किसानों की आमदनी को भी बढ़ाना है। तो दोस्तों देखिए ये भी बात है क्लियर की आमदनी बढ़ाने का वादा है, लेकिन कर्ज माफी का भले ही कोई प्रस्ताव नहीं है, लेकिन आमदनी बढ़ाना चाहते हैं, यानी कि जो वादा है मोदी सरकार खरी उतरना चाहती है तो तो कर्ज माफी करनी ही पड़ेगी। उल्लेखनीय है कि दलवी किसानों की आमदनी दोगुनी करने के लिए बनाई कमेटी के प्रमुख भी नजर आए हैं। सरकार की यह पहल क्यों चलाई गई? तो विश्लेषकों के अनुसार लोकसभा चुनाव नजदीक नजर आया है और ऐसे में गेहूं धान की गारंटीड कीमत या कोई अन्य आसान कदम उठाकर किसानों को लुभाने के लिए ज्यादा वक्त नहीं बचा है। कर्ज माफी सबसे आसान विकल्प माना जा रहा है। सरकार ने यह फैसला किया तो है कि किसानों को अब तक मुहैया करवाई गई सबसे बड़ी मदद होगी।
यानी दोस्तों ये किसान कर्ज माफी ज़्यादा क्यों है, इतना प्रभावी क्यों है, क्यों गेहूं धान वाली कीमतें वगैरह एम एस पी वगैरह लागू नहीं की जाती है सरकार के द्वारा, क्यों कर्ज माफी की जा रही है। तो दोस्तों जैसा कि आपको हमने उदाहरण बताया, जैसा कि आपको हमने एक बहुत ही बड़ा उदाहरण देखकर भी बता दिया कि ये जो वादा है कर्ज माफ़ी वह बहुत कम समय में हो सकता है। इसी कारण कर्ज माफ़ी अभी भी हो जाएगी आसानी से। और जैसे एमएसपी हुआ तो उसमें बहुत बड़ा झंझट झेलने पड़ता है। और देखिए अभी ये कुछ और उदाहरण बताते हैं आपको पूरी तरह से। तो कांग्रेस ने तीन बार आजमाया है और कुल मिला के सात बार कहा जाए, क्योंकि देखिए पांच बार कहा जाए, क्योंकि मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में ये भी अपनाया गया था। तो देखिए कांग्रेस के नेतृत्व वाली यूपीए सरकार ने 2008 में किसानों का बहत्तर हजार रुपये करोड़ रुपए का कर्जा माफ किया और ये फायदा मिला इसका भी। 2009 में यूपीए की दोबारा सरकार भी बन गई। यानी पहला दाव जो कि कांग्रेस ने 2008 में अपनी सरकार लोकसभा चुनाव में बनाने के लिए किया था और ये जो वादा था वह था केंद्र पर। अगला आया विधानसभा चुनाव यानी कि राज्य स्तर पर 2017। देखिए ये वादा भी हिट। पंजाब विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने किसानों का कर्ज माफ करने का वादा किया था। फॉर्मूला सफल रहा और बादल सरकार बेदखल हुई, वह सत्ता कांग्रेस को मिल गई। तो देखिए किस प्रकार से 2017 में बादल सरकार को हराकर सत्ता कांग्रेस ने छीनी थी यहाँ पर बादल से। अब दोस्तों 2018 मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में राहुल गांधी ने 10 तक गिनती कर कहा 10 दिन में किसानों का कर्ज माफ करेंगे और दोनों यानी कि तीनों राज्यों में कांग्रेस सरकार बनी और कर्ज माफ भी हुआ। दोस्तों ये पांच बड़े और कहा जाए तो 2008, 2017 और 2008 18 में तीन सबसे सफल फॉर्मूला रहा कर्ज माफी का और भाजपा ने भी कर दिया इसका वादा, यानी भाजपा का भी ये एक सफल फॉर्मूला है। भाजपा का पहला टेस्ट यूपी में और बीजेपी की सरकार बनी। 2017 में उत्तर प्रदेश यानी यूपी विधानसभा चुनाव के दौरान बीजेपी ने कर्ज माफी का पहला टेस्ट किया और चुनाव में राहुल गांधी ने किसान यात्रा शुरू की, लेकिन मोदी ही सबसे अव्वल रहे, यानी कि मोदी जी ने सपा सत्ता जो है बना ही ली। और पहले ही मोदी सरकार ने किसानों का कर्ज माफ करने का ऐलान कर दिया था, जिस कारण उनके हक में नतीजा देखने को मिला और बीजेपी पूर्ण बहुमत की साथ सत्ता में आई और वापसी तगड़ी कर ली, यानी कि काफ़ी हद तक जो कांग्रेस थी उसको परास्त कर दिया। अब दोस्तों ये मैंने पूरी जानकारी दी है, लेकिन एक और इम्पोर्टेंट आपको टॉपिक मैं बता देता हूँ कि यदि ये कर्ज माफ़ी यानी कि दोस्तों जैसा कि पहल यही है कि कर्ज माफ़ी कर दी जाएगी, जैसा आपने कारण भी देख लिया कि कर्ज माफ़ी सबसे आसान अभी तक का विकल्प है, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है जो कि आपकी कर्ज माफ़ी को सबसे सफल बना रहा है। अब दोस्तों यदि कर्ज माफ़ी होती है तो कब तक कैसे आसानी से हो जाएगी? दोस्तों जैसा आपको पता चल गया होगा कि कर्ज माफ़ी एक आसान प्रक्रिया तो नहीं है, जटिल प्रक्रिया में मानी जा रही है।
क्योंकि विधानसभा चुनाव में जिस प्रकार से कर्ज माफ़ी का वादा हुआ था और फिर कर्ज माफ़ी चली थी, तो वहाँ पर आप जैसा कि देख रहे हो तो 10 दिन में नहीं हुई है कर्ज माफ़ी, यानी काफ़ी जटिल प्रक्रिया है। अब दोस्तों इसी प्रकार आपका भी कर्ज माफ़ी होगा, लगभग देश में हो रही है तो देश में तो एक साल पक्का लगेगा, एक साल में कर्ज माफ होगा। और दोस्तों एक साल की न माने तो छः महीने, क्योंकि मोदी सरकार का काम एक तरह से कहें तो रॉकेट का काम होता है, हाई स्पीड काम मोदी सरकार करती है। तो मोदी सरकार यदि आई वापसी, कल ही वापसी सत्ता में आई तो किसान कर्ज माफ करेगी, और वह भी बहुत तेज, और हर एक किसान, देश के किसान केंद्र में हर एक किसान को देगी लाभ। तो दोस्तों यही थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी कर्ज माफी को लेकर और किसान ऋण माफी योजना को लेकर। दोस्तों अब आपको मैं कह देता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर सबसे पहले कीजिए। और दोस्तों आप हमारा यदि हौसला अफजाई अफजाई करना चाहते हैं, यानी कि हौसला बढ़ाना चाहते हैं और किसान कर्ज माफ़ी को लेकर मोदी को अधिक से अधिक मांग अपनी स्वीकारना चाहते हैं, यानी कि मोदी जी से कहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को सबसे पहले आप लाइक कर दें और फिर शेयर कर दें, क्योंकि जब ये दो काम करेंगे तब मोदी जी तक आवाज़ पहुंचेगी और आपकी पूरी तरह से कर्ज माफ़ी होगी। तो दोस्तों ये दो काम कीजिए, आपका कर्ज माफ़ी का वादा हिट होगा और आपका कर्ज माफ़ होगा। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।